Hello friends, welcome back to our channel. You are watching Rahul Puruthi Vlogs and I am your friend Rahul Puruthi. Keep watching, keep subscribing, keep commenting. Don't forget to subscribe this YouTube channel and also press the bell icon for regular notification. Friends, इस तरह की वीडियोज आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ. Audition details रेगलर चलती रहेंगी. जैसे जैसे मुझे audition details की अपडिशन मिलती रहेंगी, वैसे वैसे में video upload करता रहूँगा. तो friends, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास होने वाले हैं क्योंकि इस वीडियो के थुरू आपको मिलने वाला है motivation आपको अपने singing career को आगे बढ़ाने के लिए. Friends, आज हम बात करेंगे एक ऐसी section की जिसने गुमनामी के अंधरे से निकल कर अपनी सफलता की सेड़ी पर अपना पाव रखा. Friends, आज हम बात करेंगे एक ऐसी section की जो बहुत प्रतिबावान हैं, जिन्होंने अपनी कला से साबित कर दिया, कि जिसके अगर आपके पास कला की शक्ती है, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोख सकता. Friends, मैं बात कर रहा हूँ इंटरनेट sensation रानू मंडल की. रानू मंडल को ऐसा कोई अपशक्स नहीं होगा, जो जानता नहीं होगा. वो इतनी popular हो चुकी है YouTube पे या Facebook पे, वहाँ पर हर जगे उनकी जो वीडियोस डल रही है, regular updates में डल रही है. जैसे उनकी वीडियो आई और viral हुई, वैसे ही उनको एक जो चांस मिला, बहुत बढ़िया चांस मिल गया हूँ. आईए बात कर ले हैं रानु मंदल के कुछ जीवन के बारे में, रानु मंदल का जो जीवन है, वो बहुत ही गरीबी में बीता है, वहाँ पर मतलब खाने को भी उनको रोटी नहीं मिलती थी, इसलिए उन्होंने फुट पात पर गाना शुरूर किया, गाना भी वो लता आच रुपे, दस रुपे डाल जाता था उनकी कटोरे में, तो वो उसी से अपना घर चलाती थी, उसी से अपना सब कुछ अपना सिस्टम चलाती थी, एक दिन एक शक्स उनके पास आया, जो बगवान का बेचावा कोई दूद था, उनके पास आया, उनकी वीडियो बनाई उसने, और वीडियो बना के उसको वारल किया, और वारल करके वो इतनी वारल हो गई, कि वो वहाँ उनके पास, हिमेज जी के पास वो वीडियो पहुँच गई, हिमेज जी ने जैसी स्टुडियो को देखा, उस वीडियो को देखते ही उनके रॉंक्ते खड़े हो गई, उन ने उसको invite किया तो रानु मंडल बाई एयर महां हिमेज जी के पास आई हाँ इसी बीच जो चकरबती जिसने वीडियो बनाई थी वो उनको लेकर उनके मुंबई हिमेज जी के पास लेकर आया और हिमेज जी ने उसको अपने गाने में जो आप सुन रहे हैं जो क्लिप आपके तेरी मेरी कहानी की जो क्लिप हमें सबको सुनने को मिल रही है बहुत प्यारा गाना मुझे लग रहा है तो आप सोचिए गाना पूरा कितना प्यारा होगा इतना प्यारा गाना वो बनाया है इमेज जी ने तो मैं तारिफ करूँगा इमेज जी की और पहले सी best of luck बोलूँ अब वो कला की भी धनी है और वैसे दौलर से भी धनी हो जाएंगी जिस चीज के लिए उनको दो रुपे, पांच रुपे, दस रुपे एकठा करती थी आज हिमेज जी ने उनकी जो कला की कीमत है वो उनको उसका एक्चल में उसकी जो वैल्यू है वो दी है मतलब एक गाने के आप सोच सकते हैं कि जो एक सिंगर को पैसे मिलते हैं वही आज रानु मंडल को वही उतने ही पैसे उनको मिले हैं तो उनको एक तरह का ये उपहार मिला है जो हीमेज जी ने उनको दिया है उनको पहले जो गाने में ब्रेक दिया है तो ऐसे ही अब मुझे लगता है रानु आभे हम इन से क्या सीख सकते हैं इनकी जीवन से वो हम बात कर लेते हैं आगर और तो रानु मंडल जी ने हम हमें ये सिखाती है कि हम पीज कोई भी सीमा नहीं ऐगok साë ऐसे नहीं होता है, कि आज 60 साल की हैं फिर भी गा रही है तो अगर आप 30 साल की हैं, 35 साल के हैं, 40 के हैं, 45 के हैं, तो आप गाने की कोई, मतलब गाना, जब आपको लगता है कि आप कहा SAKते हैं, तो आप उसी time शुरू करतीजें. आप successful तभी होंगे जब आप उसमें deeply गुसेंगे और उसको सीखेंगे उसको properly गाएंगे उमर मत देखें कि आपकी उमर क्या है दूसरी चीज जो हमें सीखने को मिलती है रानु जी से कि कभी भी इंसान को हार नहीं माननी चाहिए इंसान अगर जिस दिन हार मान जाता है अपना patience खो देता है उस दिन वो खतम हो जाता है दुनिया बोले तो बोले जब तक हमारा दिल ना बोले तब तक हमें हार नहीं माननी चाहिए अगर हमें आज भी लगता है तो हमें अपने काम में अड़े रहना चाहिए खड़े रहना चाहिए और लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए जो तीसरी चीज मुझे उस व्यक्ति से जिसने वीडियो का वायरिल किया उस से सीखने को मिलती है कि हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए help others उनकी सफलता में दूसरों की मदद करनी चाहिए उसने उसकी help करी वीडियो बनाई और उसको सफल होने के लिए उसको viral मतलब वो viral हो गई और वो इससे सफल कौन हुआ रानू मंडल तो रानू मंडल की सफलता के पीछे हाथ मैं मानता हूँ वो उस व्यक्ति का मानता हूँ जिसने उसकी वीडियो को viral किया तो उसके लिए उसका बहुत धन्यवाद कि उसने उनकी मदद करी ऐसे लोगों की मदद की जरूरत है जिनको इसके बारे में पता है और यही एक सोशल मीडिया की पावर है पावर ऑफ सोशल मीडिया सोशल मीडिया की इतनी तगड़ी पावर है कि आप अगर कोई अच्छा काम करते हैं तब भी वो वाइरल हो जाएगा अगर आप कोई बुरा काम कोई इनसान करता है तो भी वो वाइरल हो जाएगा आपके पास कोई भी कला है कोई भी uniqueness है तो उसको आप social media पर डालिए अपना account बनाईए उसको social media पर post कीजिए Facebook page बनाईए अपना उसको social media पोस्ट कीजिए अगर कहीं पर भी किसी को कुछ भी click कर जाता है तो definitely आपको वहाँ से एक मौका मिल जाएगा आगे बढ़ने का तो friends इस वीडियो में मैं Ranu Mandal जी को बहुत बहुत बथाई दूँगा और आपको भी कहूँगा कि आप भी इनसे कई चीज़े सीखें Ranu Mandal जी से और आगे बढ़ें और अपने singing cup career को और आगे बढ़ाएं अपनी जो career है उसको successful बनाएं बस इसी लाइन के साथ मैं इस वीडियो को end करूँगा अपने गाते रहें गुन गुनाते रहें अपना द्यान रखें हमेशा खुश रहें good take care of yourself good bye